नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel crack UPPCS में। आज है छः अक्टूबर। इस वीडियो पर हम करंट अफेयर्स पर चर्चा करेंगे जो आपकी आगामी परीक्षा UPPCS lower, R O R O लेखपाल और अन्य विभिन्न परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करें नोबेल की। चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल को घोषित किया गया है। अमेरिकी वैज्ञानिक डेविड जूलियस और आर्डेम पैटापुटियन साझा विजेता घोषित। सोमवार को चिकित्सा के नोबेल के लिए दो साझा विजेताओं डेविड जूलियस और आर्डेन पैटामुटियम के नाम घोषित किया गया है। इन दोनों रिसर्चरों को शरीर में तापमान, दबाव और दर्द देने वाले रिसेप्टरों की खोज के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया है। बता दें, David Julian University of California में प्रोफेसर हैं और पैटापुटियन अमेर अर्मेनियाई मूल के अमेरिकी नागरिक हैं और ला जोला के स्क्रिप्स इंस्टीट्यूट में वैज्ञानिक हैं। भूजल प्रबंधन के लिए हेलीबोर्न सर्वे तकनीक का शुभारंभ। पृथ्वी विज्ञान मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने 6 अक्टूबर 2021 को भूजल प्रबंधन के लिए अत्याधुनिक हेलीबोर्न सर्वे तकनीक का शुभारंभ किया। इन्होंने C S I R N G R राष्ट्रीय भूभौतिकीय अनुसंधान संस्थान हैदराबाद द्वारा विकसित किया गया है। इस नवीनतम हेलीबोर्न सर्वे के लिए राजस्थान, गुजरात, पंजाब और हरियाणा को लिया जा रहा है। इसकी शुरुआत राजस्थान के जोधपुर से की गई है। मूडीज ने भारत के परिदृश्य को नकारात्मक से स्थिर में अपग्रेड किया। Rating agency Moody's investor service ने भारत के सॉवरेन रेटिंग आउटलुक को नकारात्मक से स्थिर कर दिया है। इसने भारत की रेटिंग को बी ए ए थ्री को पर बरकरार रखा है, जो सबसे कम निवेश ग्रेड रेटिंग को दर्शाता है। उम्मीद है कि 2021-22 में सकल घरेलू उत्पाद में 9.3 प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की जाएगी। इसके बाद अगले वर्ष 7.9 प्रतिशत की वृद्धि होगी। जून 2020 में मूडीज ने नकारात्मक दृष्टिकोण के साथ भारत की सॉवरेन रेटिंग को बी ए ए टू से घटाकर बी ए ए थ्री कर दिया था। बीएससी टेक्नोलॉजीज को मिली टी आर ई डी एस स्थापित करने और संचालित करने की मंजूरी। बीएससी टेक्नोलॉजीज को भुगतान और निपटान प्रणाली अधिनियम 2007 के तहत ट्रेड रिसीवेबल्स डिस्काउंटिंग सिस्टम स्थापित करने और संचालित करने के लिए आरबीआई से सैद्धांतिक मंजूरी मिली है। बीएससी टेक्नोलॉजीज बीएससी की पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी है जो आईटी समाधान प्रदान करती है। टी आर ई डी एस एक इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म है जो M S M E S के व्यापार प्राप्तियों का वित्त पोषण या छूट की सुविधा प्रदान करता है। फेडरल बैंक ने प्रतिभूतिकरण मंच के लिए की क्रेड वेन्यू के साथ साझेदारी। फेडरल बैंक ने अपनी प्रतिभूतिकरण पुस्तक को पोर्टफोलियो प्रबंधन के लिए क्रेड एवेन्यू के साथ करार किया है। इसने क्रेड एवेन्यू के एक संस्थागत ऋण मंच क्रेड पूल को भी लागू किया है। यह व्यवस्था बैंक के परिसंपत्ति समर्पित प्रतिभूतियों और बंधक समर्पित प्रतिभूतियों पूल पर संपत्तियों की डिजिटल रूप से निगरानी करने में मदद करेगी, जो क्रेड पूल द्वारा इनबिल्ट और अधिक कुशलता है।
Axis bank S O F R trade finance deal term करने वाला पहला निजी बैंक। एक्सिस बैंक एक term secured overnight financing rate linked trade financing deal की व्यवस्था करने वाला पहला भारतीय निजी क्षेत्र का बैंक बन गया है। लेन देन को राजस्व के हिसाब से विश्व की सबसे बड़ी एल्युमिनियम कंपनी हिंडाल्को इंडस्ट्रीज के लिए निष्पादित किया गया था और एक्सिस बैंक ने गिफ्ट सिटी आईबीयू शाखा द्वारा वित्त पोषित 90 दिवसीय एसओएफआर से जुड़ा था। गिफ्ट सिटी शाखा ने आज तक एक बिलियन डॉलर से अधिक की ऋण पुस्तिका तैयार की है। ऐश्वर्य तोमर ने जीता जूनियर गोल्ड वर्ल्ड चैंपियनशिप में गोल्ड। निशानेबाज ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ने आईएसएसएफ जूनियर विश्व चैंपियनशिप में पुरुषों की 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन स्पर्धा में फाइनल में स्वर्ण जीतकर विश्व रिकॉर्ड तोड़ दिया है। उन्होंने 4 अक्टूबर 2021 को क्षेत्र में शीर्ष पर रहने के लिए योग्यता में ग्यारह के जूनियर विश्व रिकॉर्ड स्कोर की बराबरी की। इसके बाद उन्होंने फाइनल में चार के स्कोर के साथ जूनियर विश्व रिकॉर्ड को बेहतर बनाया। फ्रेंचमैन लुकास क्रिज ने रजत पदक जीता है। 2022 बर्मिंघम राष्ट्र खेलों से हटी हॉकी टीम इंडिया। भारत 5 अक्टूबर 2021 को 2022 बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेलों से हॉकी प्रतियोगिता से बाहर हो गया है। इसने देश के यात्रियों के लिए कोविड 19 चिंताओं और यूके के भेदभावपूर्ण संगरोध नियमों का हवाला दिया। भुवनेश्वर में जूनियर पुरुष विश्व कप में इंग्लैंड के इसी तरह के कारणों से हटने के एक दिन बाद यह निर्णय लिया गया। रेल विकास निगम लिमिटेड ने टाटा स्टील के साथ किया समझौता। रेल विकास निगम लिमिटेड ने विभिन्न आधारभूत संरचनाओं परियोजनाओं के कार्यान्वयन के लिए टाटा स्टील लिमिटेड के साथ एक समझौता किया है। नवीनतम समझौता आधारभूत संरचना परियोजनाओं के कार्यान्वयन के संबंध में या तो नामांकन के आधार पर जमा कार्य के रूप में या विशेष प्रयोजन वाहन मार्ग के माध्यम से है। आरवीएनएल मुख्य रूप से भारतीय रेलवे के लिए आधारभूत संरचना उपलब्ध कराने का कार्य करता है। आईआईएफएल के साथ सह ऋण साझेदारी में प्रवेश करेगा Central Bank of India. Central Bank of India ने आईआईएफएल होम फाइनेंस लिमिटेड के साथ एक रणनीतिक सह ऋण साझेदारी में प्रवेश किया है। यह एमएसएमई ऋणकर्ताओं को प्राथमिक क्षेत्र के तहत एसएमई एलएपी यानी कि संपत्ति पर ऋण ऋण उत्पादों की पेशकश करेगा। इस व्यवस्था के तहत आईआईएफएल होम फाइनेंस लिमिटेड संयुक्त रूप से तैयार करने के लिए क्रेडिट मापदंडों और पात्रता मानदंडों के अनुसार ऋण की उत्पत्ति और प्रक्रिया करेगा। यूएसआईबीसी ने दिए 2021 global leadership humanitarian awards. US India business council ने 2021 ग्लोबल लीडरशिप ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड की घोषणा की है। इसे महामारी प्रतिक्रिया पर ग्लोबल टास्क फोर्स बनाने के लिए एक्सेंचर, आईबीएम और माइक्रोसॉफ्ट के शीर्ष नेताओं को प्रस्तुत किया जाएगा, जिसने भारत को कोविड 19 की दूसरी लहर से लड़ने में मदद की। अक्टूबर 2021 में इंडिया आइडियाज समिट के दौरान जूली स्टीव, अरविंद कृष्णा और ब्रैड स्मिथ को सम्मानित किया जाएगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।